धामपुर क्षेत्र में तीन दिन से गायब एक व्यक्ति का शव सड़क किनारे झाड़ियों में पड़ा मिला। सूचना मिलते ही स्थानीय पुलिस एवं फोरेंसिक की टीम मौके पर पहुंची। मौत का सही कारण जानने के लिए पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। जानकारी के अनुसार जनपद बिजनौर के थाना धामपुर क्षेत्र के नूरपुर मार्ग स्थित एक व्यक्ति का शव सड़क किनारे झाड़ियों में पड़ा मिला। इस सूचना पर स्थानीय पुलिस एवं फोरेंसिक टीम मौके पर पहुंची। मौके पर पहुंची पुलिस को मृतक की जेब से आधार कार्ड मिला, जिससे पुलिस ने घटना की सूचना मृतक के परिजनों को दी। सूचना पर मृतक के परिजन भी मौके पर पहुंचे और परिजनों ने मृतक व्यक्ति की पहचान सुरेश कुमार उम्र करीब बावन वर्ष निवासी ग्राम आनंद खेड़ी थाना कोतवाली देहात जनपद बिजनौर के रूप में की। सुरेश कुमार धामपुर क्षेत्र के एक कोल्हू पर काम करता था। मृतक की बेटी मोनिका ने बताया कि उसकी करवा चौथ के दिन अपने पिता से बात हुई थी। उसी दिन उनका बिट्टू नाम के एक व्यक्ति से झगड़ा हुआ था। उसके बाद वे ना तो घर पहुंचे और ना ही कोल्हू पर वहीं आज उनका शव पड़ा मिला है। सुरेश कुमार की मौत से उसके परिजनों में कोहराम मच गया। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। इस मामले में थाना धामपुर प्रभारी निरीक्षक धर्मेंद्र सिंह सोलंकी ने बताया कि मृतक के शरीर पर कोई जाहिरा चोट के निशान नहीं मिले हैं। मौत का सही कारण जानने के लिए शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है। मामले की जांच की जा रही है। धामपुर से साकिब शेख की रिपोर्ट।
आपका?
मोनिका।
अच्छा, ये जो सब मिला क्या लगता है आपके?
पापा मेरे।
कब से गायब थे?
ये उन्नीस तारीख में मेरी बात हुई थी इनसे। और ये जो नंगले के थे ना, ये ये करवा चौथ वाले दिन सब आ गए थे, ये मेरे पापा वहीं थे।
जी।
अरे एक आदमी से इनका झगड़ा भी होया था, बिट्टू नाम है उसका, नंगले का ही है वो भी।
जी। अच्छा।
तो ये मतलब आप दारू तो पी ही थे ये।
जी।
ये तो सब आ गए, उन्हें वहीं छोड़ आए, वो बिट्टू भी आ गया है।
जी।
फिर इनसे मेरी बात नहीं हुई ना, फोन ना फोन भी ना रखा दे।
झगड़े के बाद आपकी कोई बात नहीं हुई इनसे?